नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सेना भर्ती रैली शुरू, रात साढ़े बारह बजे मिला प्रवेश। सेना भर्ती रैली की शुरुआत शनिवार को स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स होटवार में हुई। पहले दिन अग्निवीर टेक्निकल व ऑफिसर असिस्टेंट के लिए झारखंड के सभी शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों और जूनियर कमीशन अधिकारी के लिए दौड़ व शारीरिक दक्षता परीक्षण हुआ। सभी श्रेणियों में करीब 500 युवाओं ने भाग लिया है। सुबह छह बजे पहली दौड़ हुई। उम्मीदवारों ने 1.6 किलोमीटर दौड़ में हिस्सा लिया। इससे पहले रात साढ़े बारह बजे सभी उम्मीदवारों को खेल गांव परिसर में प्रवेश कराया गया और दस्तावेज की जांच की गई। इसके बाद दौड़ के लिए अलग अलग बैच बनाए गए। सेना के प्रतिनिधियों ने सभी कैंडिडेट को भर्ती प्रक्रिया के बारे में बताया। इस प्रक्रिया के बाद अभ्यर्थियों के शारीरिक मापदंडों का मूल्यांकन व दस्तावेज की गहनता से जांच की गई। मेडिकल टेस्ट में सफल उम्मीदवारों का अंतिम मेरिट लिस्ट के आधार पर सेना में चयन होता है। बता दें, क्षेत्रीय भर्ती मुख्यालय दानापुर के भर्ती उप महानिदेशक ब्रिगेडियर मुकेश गुरुंग ने भर्ती रैली स्थल का जायजा लिया और जरूरी दिशा निर्देश भी दिया है। पाकुड़ केकेएम कॉलेज के हॉस्टल में छात्रों और पुलिसकर्मियों में हिंसक झड़प। पाकुड़ केकेएम कॉलेज पाकुड़ के छात्रावास में शुक्रवार देर रात छात्रों और पुलिसकर्मियों के बीच हिंसक झड़प हो गई है। इस घटना में दो पुलिसकर्मी और ग्यारह छात्र घायल हुए हैं। इनमें दो छात्रों को बेहतर इलाज के लिए दुमका रेफर किया गया है। वहीं अन्य छात्रों का सदर अस्पताल सोनाजोड़ी में इलाज किया जा रहा है। घटना को लेकर पुलिस ने दो एफआईआर दर्ज किया है। छात्रावास के करीब 150 छात्रों के खिलाफ पुलिस पर हमला करने, सरकारी काम में बाधा पहुंचाने सहित अन्य मामलों में प्राथमिकी दर्ज की गई है। इधर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने घटना की निंदा की है। उन्होंने कहा है कि घटना में संलिप्त पुलिसकर्मियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कठोर कार्रवाई की जाए। पाकुड़ उपायुक्त से घायलों को इलाज कराने की बात भी कही है। घटना के विरोध में छात्रों ने आक्रोश रैली भी निकाली है। नीति आयोग की बैठक में शामिल नहीं हुए झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में शनिवार को दिल्ली में हुई नीति आयोग की बैठक में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शामिल नहीं हुए हैं। वह विपक्षी दलों के नीति आयोग की बैठक में शामिल नहीं होने के फैसले के साथ रहे। मुख्यमंत्री की बैठक में शामिल नहीं होने की वजह से राज्य के मुख्य सचिव एल खियागते नीति आयोग की बैठक में शामिल होने पहुंचे, लेकिन बैठक में उन्हें एंट्री नहीं मिली है। झारखंड के मुख्य सचिव एल खियागते दिल्ली में आयोजित नीति आयोग की बैठक में शामिल होने के लिए शुक्रवार को रांची से नई दिल्ली के लिए रवाना हुए थे, लेकिन बैठक में उन्हें प्रवेश नहीं मिल सका। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बैठक में शामिल नहीं होने की वजह से वह भी बैठक में शामिल नहीं हो सके।
नीति आयोग की बैठक, राज्यों के रास्ते बनेगा विकसित भारत, पीएम मोदी। भारत को वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित देश के रूप में देखना हर भारतीय की महत्वाकांक्षा है। देश को विकसित राष्ट्र बनाने में राज्यों की अहम भूमिका होगी, क्योंकि वे लोगों से सीधे जुड़े हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को नीति आयोग की नौवीं गवर्निंग काउंसिलिंग बैठक के दौरान ये बातें कही है। इधर मोदी की अध्यक्षता में चल रही बैठक को पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी बीच में ही छोड़कर बाहर आ गई। इसके बाद राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप का दौरा शुरू हो गया है। बैठक में वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए दृष्टिकोण पत्र पेश किया गया। इसके अनुसार दो हज़ार सैंतालीस तक प्रति व्यक्ति आय को 15 लाख सालाना पहुंचाना होगा, जो अभी करीब 2 लाख रुपए पर है। विकसित भारत का लक्ष्य हासिल करने के लिए राज्यों को गरीबी मुक्त गाँव बनाने का लक्ष्य रखा गया है। वहीं मोदी ने इस पर जोर देते हुए कहा है कि हम सही दिशा में जा रहे हैं, हम मिलकर विकसित भारत के सपने को साकार कर सकते हैं। Jharkhand के राज्यपाल बदले, संतोष गंगवार नए गवर्नर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शनिवार रात Jharkhand और छत्तीसगढ़ समेत आधा दर्जन राज्यों में नया राज्यपाल नियुक्त किया है। बरेली के पूर्व सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री संतोष गंगवार को Jharkhand का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया। वहीं Jharkhand के वर्तमान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को महाराष्ट्र का गवर्नर बनाया गया। संतोष गंगवार Jharkhand के बारहवें राज्यपाल होंगे। बता दें, छह बार सांसद रह चुके गंगवार भाजपा में लंबे समय तक सक्रिय रहे हैं। Jharkhand के अलावा तेलंगाना, राजस्थान, सिक्किम, मेघालय, महाराष्ट्र, असम और पंजाब में नए राज्यपालों की नियुक्ति पर मुहर लगा दी गई है। इससे पहले राष्ट्रपति ने पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित का इस्तीफा भी स्वीकार कर लिया है। वहीं सीपी राधाकृष्णन ने 18 फरवरी 2023 को Jharkhand के राज्यपाल का पदभार संभाला था। Jharkhand में 30 को भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand में अभी तक सुस्त पड़े मानसून के 30 जुलाई से रफ्तार पकड़ने के आसार हैं। इस दिन से लेकर 1 अगस्त तक रांची समेत राज्य भर में बारिश होगी। हालाँकि 30 जुलाई को पूरे राज्य में भारी बारिश का अलर्ट है। बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भाग में बने एक नए निम्न दबाव के चलते यह बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार इस बारिश के साथ ही राज्य में धीमी गति से चल रहे कृषि कार्य में भी तेजी आएगी। रांची समेत राज्य भर में पिछले 24 घंटे के दौरान कुछ जिलों में मानसून सामान्य रहा है। सर्वाधिक बारिश हजारीबाग के दारू में 77.1 मिलीमीटर हुई। वहीं सरायकेला में छिहत्तर पॉइंट जीरो मिलीमीटर और खरसावां में छियासठ पॉइंट दो मिलीमीटर बारिश हुई है। बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर प्रशासन अलर्ट। संथाल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठियों से बदलते डेमोग्राफी को लेकर जिला प्रशासन एक्टिव हो गया है। उच्च न्यायालय के आदेश पर डीसी हेमंत सत्ती ने जिला स्तरीय एसी राजमहल, एसडीओ, सीओ, मुखिया व अन्य कर्मी समेत नौ सदस्यीय टीम गठित कर इसकी बृहद जाँच कराने का निर्देश दिया है।
हाईकोर्ट ने छह जिलों के डीसी को दिशा निर्देश दिया है। बता दें कि Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ ने संताल परगना क्षेत्र में बांग्लादेशी घुसपैठियों पर रोक लगाने की मांग को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए संताल प्रमंडल के सभी डीसी को निर्देश दिया था। कहा था कि सभी डीसी आपसी सामंजस्य से बांग्लादेश से आने वाले घुसपैठियों को चिन्हित कर वापस भेजे। Jharkhand के कॉलेजों में टीचिंग असिस्टेंट का काम करेंगे सीनियर छात्र छात्राएँ। विश्वविद्यालयों एवं कॉलेजों में शिक्षकों को आवश्यक मदद प्रदान करने के लिए शैक्षणिक सहायक टीचिंग असिस्टेंट बहाल किए जाएँगे। इसकी ज़िम्मेदारी विश्वविद्यालय कॉलेज के ही सीनियर छात्र छात्राओं को दी जाएगी। नेट या जेट उत्तीर्ण विद्यार्थियों को इसमें प्राथमिकता भी दी जाएगी। बता दें, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसे लेकर प्रस्ताव तैयार किया है। तैयार प्रस्ताव के अनुसार टीचिंग असिस्टेंट अपने जूनियर छात्रों को नोट्स बनाने के लेकर विभिन्न विषयों में उनके संदेह को दूर करने में सहयोग प्रदान करेंगे। ये अपने विषय के शिक्षकों को भी पठन पाठन में मदद करेंगे। किसी शिक्षक के अवकाश में रहने पर एक कक्षाएँ भी ले सकेंगे। हालाँकि इसके लिए उन्हें स्नातकोत्तर उत्तीर्ण होना होगा। टीचिंग असिस्टेंट के रूप में काम करने के बदले उन्हें पारिश्रमिक के रूप में निर्धारित राशि भी दी जाएगी। इसका उपयोग वे अपनी आगे की शिक्षा में कर सकेंगे। सदस्यता खत्म होने पर भड़के लोबिन हेम्ब्रम। पूर्व विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने विधानसभा सदस्यता जाने के बाद झामुमो पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि राज्य में लोकतंत्र की हत्या कर दी गई है। उन्हें सदस्य जाने का दुख नहीं, लेकिन विधानसभा सत्र के एक दिन पहले ऐसा करना दुखद है। वहीं चमरा लिंडा और मैंने निर्दलीय चुनाव लड़ा था। ऐसे में सिर्फ़ हमारे खिलाफ ही पार्टी ने कार्रवाई करते हुए सदस्यता समाप्त कराई है। चमरा लिंडा पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई? लोबिन हेम्ब्रम शनिवार को अपने आवास पर प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि उनका मामला तो दसवीं अनुसूची के तहत नहीं आता है। आश्चर्य है कि बिना किसी के ही नोटिस के उनके खिलाफ पार्टी ने कार्रवाई की। आनन फानन में स्पीकर ने दबाव में आकर उनकी सदस्यता समाप्त कर दी है। लोबिन हेम्ब्रम ने रविंद्रनाथ महतो को अब तक का सबसे कमज़ोर विधानसभा स्पीकर बताया है। जेपी पटेल की विधायकी समाप्त करने पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने जताई आपत्ति। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने जेपी पटेल की विधायकी समाप्त किए जाने पर आपत्ति जताई है। उनके मुताबिक स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने जल्दबाजी में यह फैसला लिया है। नियमतः जेपी पटेल को न्यायीकरण के समक्ष अपना पक्ष रखने का पूरा मौका देना चाहिए था। जल्दबाजी में उनको आयोग ठहराना सही नहीं है। उन्होंने सवाल उठाया है कि अगर जेपी पटेल पर स्पीकर ने फैसला दे दिया तो बाबूलाल मरांडी की सदस्यता को लेकर भी निर्णय लेना चाहिए। उल्लेखनीय है कि जेपी पटेल को स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने आयोग ठहराने संबंधी निर्णय दिया था। उनके विरुद्ध भाजपा विधायक दल के नेता अमर कुमार बाउरी ने शिकायत की थी।
सीएम हेमंत की जमानत के खिलाफ एससी में 29 को सुनवाई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जमानत के खिलाफ ईडी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में 29 जुलाई को सुनवाई होगी। यह मामला जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथन की खंडपीठ में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया गया है। ईडी की ओर से हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती देते हुए सीएम हेमंत सोरेन की जमानत रद्द किए जाने की मांग की गई है। हाई कोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय की अदालत ने 28 जून को हेमंत सोरेन को जमानत की सुविधा प्रदान की थी। बता दें, बड़गाई अंचल के 8.66 एकड़ जमीन के घोटाले में हेमंत सोरेन को जमानत प्रदान करते हुए अदालत ने कहा था कि ईडी ने हेमंत सोरेन पर जमीन पर कब्जा करने का जो आरोप लगाया है, उससे संबंधित एक भी दस्तावेज अभी तक ईडी कोर्ट में पेश नहीं कर सकी है। धन्यवाद।